गुड मॉर्निंग तर्क संग्रह में अब हम अनुमान के प्रकरण में लिंग कितने प्रकार का होता है, पक्ष क्या है, सपक्ष क्या है, विपक्ष क्या है, इसका अध्ययन करेंगे। जैसा आप सबको पहले बताया कि लिंग परामर्श ही अनुमान है। जब हमने लक्षण पढ़ा था अनुमान प्रमाण का तो पहले हमने क्या पढ़ा? अनुमिति के करण को अनुमान कहते हैं। लिंग, फिर वहाँ पे पढ़ा परामर्श जन्यम ज्ञानम अनुमिति। परामर्श से उत्पन्न होने वाला ज्ञान अनुमिति है। उसके पश्चात परामर्श क्या है? उसको वहाँ पढ़ता व्याप्ति विशिष्ट पक्ष धर्मता ज्ञानम परामर्श। व्याप्ति से विशिष्ट पक्ष धर्मता के ज्ञान को परामर्श कहते हैं। अब व्याप्ति को बताया साहचर का नियम व्याप्ति है। उसी के साथ फिर हमने पढ़ा पक्ष धर्मता अर्थात हेतु का पक्ष में रहना, जिसे पारिभाषिक रूप से क्या कहा गया? व्यापक से पर्वत आदि वृत्तित्व पक्ष धर्मता कि व्याप जो हेतु है, उसका पर्वत आदि पक्ष में रहना पक्ष धर्मता कहलाती है। उसके बाद हमने पढ़ा अनुमान के कितने प्रकार हैं। फिर उस स्वार्थानुमिति के में हमने कहा कि लिंग परामर्श ही करण होता है। तो लिंग परामर्श को ही हमने यहाँ पे क्या कहा? इसलिए वही अनुमान है या वही अनुमान प्रमा, प्रमाण है। जैसा हमने आपको कल भी स्पष्ट किया कि जैसे प्रत्यक्ष प्रमाण में इंद्रियों को प्रमाण माना, प्रत्यक्ष प्रमाण माना, उसी प्रकार से अनुमान में लिंग परामर्श को अनुमान माना। अब ये लिंग परामर्श जो है, लिंग का परामर्श तो ये लिंग कितने प्रकार का होता है? इस क्रम में हम पढ़ते हैं लिंगम त्रिविधम, कि लिंग जो है वो तीन प्रकार का होता है, अन्वय व्यतिरेकी, केवलान्वयी और केवल व्यतिरेकी। तो ये तीन प्रकार का लिंग कहा गया कि तीन प्रकार का होता है, अन्वय व्यतिरेकी, केवलान्वयी और केवल व्यतिरेकी। अब कहते हैं जो ये तीन प्रकार कहा तो उसको कहते हैं कि जो तीन प्रकार का इन्होंने बताया कि उसके रहने पर उसका रहना ये अन्वय है। फिर इसका अर्थ क्या हुआ? हेतु के रहने से उसके रहने पर उसका तत्सत्वे तत्सत्ता, इसको हम क्या कहेंगे? तत्सत्वे तत्सत्ता। ये अन्वय व्याप्ति हुई या ये अन्वय हुआ। तो कहते हैं यहाँ पे कि हेतु के होने पर साध्य का होना ये अन्वय व्याप्ति हुई। फिर दूसरी चीज क्या कहते? तद अभावे तद अभाव, अर्थात साध्य के अभाव से हेतु का अभाव होना ये व्यतिरेक हुआ।
तो यहाँ पे कहते हैं कि पहला जो इन्होंने कहा अन्वय व्यतिरेकी, तो अन्वय व्यतिरेकी का अर्थ क्या हुआ? जो उन्होंने पहला प्रकार बताया कि अन्वय पहला प्रकार है अन्वय व्यतिरेकी, दूसरा है केवलान्वयी और तीसरा है केवल व्यतिरेकी। तो अन्वय व्यतिरेकी का कहते हैं कि अन्वयेन व्यतिरेकेण च व्याप्ति मद अन्वय व्यतिरेकी, कि जहाँ अन्वय और व्यतिरेक से व्याप्ति रहती है वो अन्वय व्यतिरेकी लिंग है, जिसको अभी हमने ऊपर थोड़ा सा स्पष्ट करने के लिए कहा तत्सत्वे तत्सत्ता तदभावे तदभावा, अर्थात साधन के रहने पर साध्य का होना, या जिसे हमने साध्य साधन का उसी को हेतु कहते हैं, तो हेतु के होने पर साध्य का होना और साध्य के अभाव से हेतु के का अभाव, तो ये अन्वय व्यतिरेकी के होने होना अर्थात हेतु के द्वारा साध्य का पाया जाना या उसका सिद्ध होना, ये अन्वय हुआ, अन्वय क्रम हुआ, और साध्य के अभाव में हेतु का अभाव ये व्यतिरेक हुआ। तो यहाँ पे कहा गया कि हमने जो भी लगातार पढ़ते आ रहे हैं अब तक आपके दिमाग में बैठती जा रही हूँ कि बात, इसीलिए पुनरुक्ति भी करती हूँ, बार बार उसको दोहराती हूँ कि जैसे पर्वत पे साध्य है अग्नि का होना, क्योंकि साध्य क्या हुआ, जिसको सिद्ध करना है, और सिद्ध हम किसको करेंगे यहाँ पे, जो हमें दिखाई नहीं पड़ रहा। दिखाई क्या पड़ रहा है, धुआं पड़ दिखाई पड़ रहा है, तो धुआं यहाँ पे उस अग्नि का अनुमान कराने में सहायक है, इसलिए वो हेतु है। तो हमने जो अन्वय क्रम पढ़ा वो क्या पढ़ा, हेतु के होने पर साध्य का होना, अर्थात धुएँ के होने पर अग्नि का होना, ये अन्वय व्याप्ति हुई। और साध्य का अभाव अर्थात साध्य क्या था यहाँ पे, अग्नि, तो अग्नि के अभाव से साधन का अभाव या हेतु का अभाव, ये हुई व्यतिरेक क्रम, अर्थात अग्नि के अभाव से धूम का अभाव को जानना, ये हुआ व्यतिरेक क्रम। तो यहाँ पर कहते हैं कि साध्य वह्नि में धूम हेतु का रहना, यहाँ पे अन्वय क्रम क्या हुआ, यत्र धूमस तत्र अग्नि, कि जहाँ धुआँ है वहाँ आग है। यथा महानसम, जैसे पाकशाला में, ये हुई अन्वय व्याप्ति। और यत्र वह्निस नास्ति, जहाँ अग्नि नहीं है, तत्र धूमो अपि नास्ति, वहाँ धुआँ भी नहीं है, यथा जैसे सरोवर, इति व्यतिरेक व्याप्ति, ये हुई व्यतिरेक व्याप्ति। ये स्पष्ट हो गया कि हेतु के होने पर साध्य का होना अर्थात धुएँ के होने पर अग्नि का होना, ये हुई अन्वय व्याप्ति। और साध्य के अभाव अर्थात अग्नि के अभाव से हेतु के अभाव को बताना अर्थात धुएँ के अभाव को बताना, ये हुई व्यतिरेक व्याप्ति। तो यहाँ पर ये दोनों चीज़ें आपने भली प्रकार से समझ ली कि क्या इसमें साधन है और क्या साध्य है। साधन अर्थात हेतु जिसके द्वारा हम साध्य की सिद्धि करते हैं। तो जो लिंग इन दोनों व्याप्तियों से युक्त है अर्थात जिसमें अन्वय क्रम भी प्राप्त होता है और व्यतिरेक क्रम भी प्राप्त होता है, जो अभी आपको उदाहरण दिया कि धुएँ के द्वारा अग्नि की सिद्धि, यानी कि धुआँ है तो आग है, ये हुई अन्वय व्याप्ति। जहाँ अग्नि नहीं है वहाँ धूम भी नहीं है, ये हुई व्यतिरेक व्याप्ति, अर्थात साध्य के अभाव से साधन का अभाव बताना। उसका उदाहरण क्या दिया? सरोवर, कि सरोवर में अग्नि नहीं है इसलिए वहाँ धुआँ भी नहीं है। तो ये जहाँ पे दोनों, जहाँ पे अन्वय क्रम भी मिल रहा है और व्यतिरेक क्रम भी मिल रहा है, वो लिंग यहाँ पर अन्वय व्याप्ति, अन्वय व्यतिरेकी कहलाएगा। तो जो धुएँ और अग्नि का जो उदाहरण है वो के अन्वय व्यतिरेकी लिंग का उदाहरण है, जिसको हम कहते हैं यत्र वन, यत्र यत्र धूमस तत् तत्र वह्नि, यत्र वह्नि नास्ति तत्र धूमो अपि नास्ति। ये अन्वय और व्यतिरेक क्रम हुआ। अब इसके बाद दूसरा बताते हैं कि अन्वय मात्र व्याप्तिकम केवलान्वयी, कि जहाँ पर केवल यानी कि जिस हेतु में केवल अन्वय व्याप्ति हो वो लिंग, लिंग केवलान्वयी कहलाता है। जैसे घटो अभिधेया प्रमेयत्वात्, कि घट अभिधा का विषय अभिधेय है, अर्थात अभिधा का विषय है। क्यों है, हेतु क्या दे रहे हैं इसमें? प्रमेयत्वात्, प्रमेय होने के कारण, प्रमा का विषय होने के कारण घट, घटवत या पटवत, इसको यहाँ पे घट का उदाहरण तो कहा पटवत कि वस्त्र के समान। तो केवलान्वयी क्या हुआ यहाँ पे, क्योंकि कहते हैं कि अत्र प्रमेयत्व अभिधेयत्वयो व्यतिरेक व्याप्ति नास्ति, कि यहाँ प्रमेयत्व और अभिधेयत्व में व्यतिरेक व्याप्ति नहीं है। सर्वस्यापि प्रमेयत्वात् अभिधेयत्वात्, क्योंकि समस्त पदार्थ जो हैं वो प्रमेय हैं, प्रमा का विषय है, और अभिधेय हैं, अभिधा का विषय है। तो यहाँ जैसे हमने पहले पढ़ा कि हेतु के होने पर साध्य का होना और साध्य के अभाव से हेतु का अभाव, ये अन्वय व्यतिरेकी क्रम हो गया। लेकिन जहाँ पर केवल अन्वय व्याप्ति ही मिले, व्यतिरेक व्याप्ति संभव नहीं हो, उसे लिंग को हम केवलान्वयी कहते हैं। उदाहरण इन्होंने क्या दिया, यथा घटो अभिधेया, घट अभिधा का विषय है, अर्थात उसको हम कोई नाम देते हैं, उच्चारण का विषय है, उसको हम नाम देते हैं, अभिधा माने नाम। क्यों है अभिधा का विषय? प्रमेयत्वात्, क्योंकि वो ज्ञान का विषय है। तो हमारी जो कुछ भी हमारे ज्ञान का विषय है उन सबको हमने कोई ना कोई नाम दे रखा है। तो यहाँ पे जो समस्त पदार्थ जो हैं वही क्या हो गए, प्रमेय हो गए। किसके समान? पटवत, पट के समान। उदाहरण यहाँ पे केवलान्वयी का बन गया कि अन्वय क्रम तो हो गया कि जो जो अभिधेय है, अन्वय व्यतिरेक हमने कहा कि हेतु के होने पर साध्य का होना, तो प्रमेयत्व जो है यहाँ पर हेतु है। तो प्रमेयत्व के कारण जो जो प्रमा का विषय है वो वो अभिधा का विषय है, अभिधेय है, अभि। तो यहाँ पर ये अन्वय व्याप्ति तो बन गई, लेकिन अब इसका यदि हमें व्यतिरेक व्याप्ति बनानी है तो हम क्या कहेंगे कि जहाँ पर जो अभिधेय नहीं है, वो उनमें प्रमेयत्व भी नहीं है। अब ये अगर व्यतिरेक व्याप्ति बनाते हैं हम कि जो अभिधेय नहीं है, वो प्रमेय भी नहीं है तो यहाँ पर उसका कोई उदाहरण हमारे सामने नहीं है, क्योंकि हम क्या कहते हैं, साध्य के अभाव से साधन का अभाव सिद्ध करना। तो यहाँ पे साध्य क्या है, घट का अभिधेयत्व, हेतु क्या है, प्रमेयत्व। तो अभिधेयत्व के द्वारा हम प्रमेयत्व को सिद्ध कर रहे हैं। उदाहरण दे दिया, क्योंकि हम कुछ भी ले सकते हैं, पट के समान का, इसको आप कोई दूसरा विषय ले लें, पट नहीं कहें, हम कुछ खाद्य पदार्थ कहते हैं, या कोई अन्य हम उसके अंदर जो भी उसके विषय सरिता कह दे, समुद्र कह दे, सब हर एक को हमने कोई ना कोई नाम दे रखा है। और क्यों दे रखा है? क्योंकि वो हमारे ज्ञान की परिधि में आ रहे हैं। तो अब हम इसको व्यतिरेक व्याप्ति में यदि हम कहेंगे तो क्या कहेंगे? जो प्रमेय नहीं है, अभिधेय नहीं है, उसमें प्रमेयत्व भी नहीं है। जिसमें अभिधेयत्व नहीं है उसमें प्रमेयत्व भी नहीं है। अर्थात सिद्ध क्या करना है हमें यहाँ पे? घट का अभिधेयत्व। तो अभिधेयत्व के अभाव से हमें प्रमेयत्व के अभाव को सिद्ध करना है, क्योंकि प्रमेयत्व और अभिधेयत्व सभी पदार्थों में है। अर्थात तो कोई भी ऐसा पदार्थ नहीं है जो हमारे ज्ञान की परिधि के बाहर है, क्योंकि जैसे ही वो हमारी ज्ञान का विषय बनता है हम उसको कोई ना कोई नाम दे देते हैं। तो कोई भी ऐसा पदार्थ नहीं जो या उसका हमें पता ही नहीं हो, उसको हम कुछ कह नहीं सकते। तो प्रमेयत्व और अभिधेयत्व का अभाव कहीं नहीं है, इसलिए यहाँ पे व्यतिरेक व्याप्ति संभव ही नहीं है। तो यहाँ पर ये इस प्रकार के जो उदाहरण होते हैं जहाँ पर व्यतिरेक क्रम बनेगा ही नहीं, व्यतिरेक व्याप्ति संभव ही नहीं है, वो केवलान्वयी होंगे। फिर कहते हैं व्यतिरेक मात्र व्याप्तिकम केवल व्यतिरेकी, जहाँ पे केवल व्यतिरेक व्याप्ति मिलती हो वो लिंग केवल व्यतिरेकी होती है। व्यतिरेक व्याप्ति क्या हुई? साध्य के अभाव से साधन का अभाव बताना। तो यहाँ कहते हैं यथा पृथ्वी इतरेभ्यो भिद्यते गंधवत्वात् यद इतरेभ्यो न भिद्यते न तद्वत गंधवत यथा जलम। कि पृथ्वी क्या है? इतरेभ्यो भिद्यते, इतर जितने द्रव्य हैं पदार्थ हैं उनसे भिन्न है। हमने सात पदार्थ पढ़े, सात पदार्थों में ही हम पहला हमने पढ़ा द्रव्य, तो यहाँ पे कहते हैं पृथ्वी इतरेभ्यो भिद्यते, कि पृथ्वी जो है वो इतरों से भिन्न है। इसको हम यहाँ द्रव्य भी कह सकते हैं, इतर द्रव्यों से भिन्न है। क्यों भिन्न है? गंधवत्वात्, गंध वाली होने के कारण। यद इतरेभ्यो न भिद्यते, जो इतर पदार्थों से भिन्न नहीं है, इतर पदार्थों से के समान भिन्न नहीं है, वो क्या है? न तद गंधवत, वो गंध वाले भी नहीं है। यथा जलम, जैसे जल।
ना चाहिए तथा ये वैसी नहीं है, अर्थात गंध के अभाव वाली नहीं है, तस्मात् ना तथा इसलिए वैसी नहीं है, अर्थात वो इतर पदार्थों जैसी भी नहीं है। तो अत्र यत गंधवत तद इतर भिन्न भिन्नम इति अन्वय दृष्टांतो नास्ति। अब कहते हैं कि यहाँ पर जो गंधवत्व है, उसका गंध वाली होना है, या जो गंध उसका गुण है तो उस गंधत्व से युक्त होना है, तद इतर भिन्न, वो इतर से भिन्न होने के कारण अन्वय दृष्टांतो नास्ति, अर्थात उसका अन्वय दृष्टांत नहीं बनता है, क्योंकि यहाँ पर पृथ्वी मात्रस्य पक्षत्वात्, यहाँ पर पृथ्वी ही अर्थात जो पृथ्वी द्रव्य है वो ही पक्ष बन गया है। अगर हम कहते घट भिन्न है तब वहाँ पे हम पृथ्वी के जो अन्य विषय हैं उनको ग्रहण कर सकते थे, लेकिन जब हमने संपूर्ण पृथ्वी को ही पक्ष बना दिया तो यहाँ पर अन्वय दृष्टांत नहीं प्राप्त होता है। तो यहाँ पर जब हम बात करते हैं कि पृथ्वी की इतर पदार्थों से जो भिन्नता सिद्ध कर रही है उसमें हम उसका गंधवती होना जो है उसमें हेतु है, और जो अन्य पदार्थों से भिन्न नहीं है उसमें यदि उनके समान ही अन्य पदार्थों से भिन्न नहीं है उसमें गंध भी नहीं होती। तो यहाँ पे संपूर्ण इतर पदार्थों को हमने क्या कर दिया, उसके लिए हमने कह दिया कि वो गंध वाले भी नहीं होते, जैसे जल, क्योंकि उसमें गंध जब भी होगा, आप ये पढ़ चुके, गंध केवल पृथ्वी का गुण है। जहाँ कहीं भी हमें गंध की प्रतीति होती है, चाहे वो वायु में हो चाहे जल में हो, वो पार्थिव कणों के संसर्ग के कारण होती है। तो यहाँ पर पृथ्वी जल के समान गंध रहित नहीं है, इसलिए पृथ्वी इतर पदार्थों के समान गंधहीन नहीं है, और जो गंध वाली है वो अन्य भिन्न है, अर्थात उनसे भिन्न है, ऐसा दृष्टांत बन ही नहीं सकता, क्योंकि संपूर्ण पृथ्वी मात्र जो है वो उसको हमने यहाँ पे पक्ष बना दिया है। इसलिए यहाँ भेद साध्य वाली अनुमिति में पृथ्वी को ही पक्ष बनाने के कारण यहाँ अन्वय दृष्टांत नहीं है, क्योंकि जो गंध के अभाव वाली नहीं है होने के कारण इतर भेद के अभाव वाली नहीं है, ये अन्वय व्याप्ति संभव ही नहीं होगी। तो इस तरह से आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा कि जो लिंग परामर्श है तो उसमें लिंग जो है वो तीन प्रकार का कहा गया, अन्वय व्यतिरेकी, केवलान्वयी और केवल व्यतिरेकी। तो अन्वय व्यतिरेकी में अन्वय और व्यतिरेक दोनों व्याप्ति मिलती हैं, अर्थात हेतु के द्वारा साध्य, हेतु के होने से साध्य का होना और साध्य के अभाव से हेतु का अभाव होना, ये अन्वय व्यतिरेकी क्रम हुआ। जहाँ केवलान्वयी, केवल अन्वय दृष्टांत मिलता है, केवल अन्वय व्याप्ति मिलती है, वो केवलान्वयी होते हैं, जिसको हमने पहले पढ़ लिया। यहाँ वहाँ पर कि घट जो है अभी उसका अभिधेयत्व सिद्ध करना है, उसमें प्रमेयत्व हेतु है, और क्योंकि कोई भी पदार्थ ऐसा नहीं है जिसमें अभिधेयत्व और प्रमेयत्व से रही, तो इसलिए वहाँ पे व्यतिरेक व्याप्ति नहीं बनती। फिर कहते हैं कि केवला, केवल व्यतिरेकी अर्थात जहाँ पर अन्वय दृष्टांत नहीं मिलता हमको, तो यहाँ पे हम जब कहते हैं कि पृथ्वी इतर पदार्थों से भिन्न है गंध वाली होने के कारण, जो गंध वाली नहीं है वो पृथ्वी भी नहीं है, तो यहाँ पे व्यतिरेकी दृष्टांत ही मिलेगा, क्योंकि अन्वय दृष्टांत तो नहीं सके कि ये गंध वाली है इसलिए पृथ्वी के समान है, तो फिर हमने संपूर्ण पृथ्वी को पक्ष बना दिया, तो हमें यहाँ पे व्यतिरेक व्याप्ति ही दिखानी पड़ेगी, उसके अभाव से ही हमें दूसरे की सत्ता को सिद्ध करना है। तो यहाँ पर जो हमने हेतु दिया कि पृथ्वी इतर पदार्थों से भिन्न हेतु दिया गंध वाली होने के कारण, तो ये तो हो गया गंध वाली होने के कारण यद इतरेभ्यो ना विद्यते, जो इतर पदार्थों से भिन्न नहीं है, ना तद गंधवत, इस प्रकार से जैसे जल, तो ये वैसी नहीं है, इसलिए ये गंध इतर पदार्थों जैसी भी नहीं है। तो यहाँ पे जो गंधवत है वो इतर पदार्थों से उसकी जो भिन्नता है उसका अन्वय दृष्टांत मिलता ही नहीं है, क्योंकि संपूर्ण पृथ्वी पक्ष बन गई है। अब इसके पश्चात पक्ष का लक्षण कहते हैं संदिग्ध साध्यवान पक्षा, कि संदिग्ध साध्य वाला पक्ष होता है। यथा धूमवत्व हेतु पर्वता, जैसे धूमवत्व पर्वत जो हेतु है उसमें पर्वत ये पक्ष है। पक्ष था जहाँ पे हम साध्य का अनुमान कर रहे हैं। बड़ी सीधी सी बात है कि जहाँ पर हम साध्य का अनुमान करें, संदिग्ध साध्यवान, संदिग्ध साध्य वाला। संदिग्ध क्यों कहा है यहाँ पे? क्योंकि यदि निश्चित होता तो हमें अनुमान की आवश्यकता नहीं थी, हमें प्रत्यक्ष दिखाई पड़ रहा होता तो वहाँ पे अनुमान की आवश्यकता नहीं थी, वो तो प्रत्यक्ष हो जाता, दिखाई पड़ता तो। लेकिन क्योंकि वो दिखाई नहीं पड़ रहा, हमें दिखाई धुआँ पड़ रहा है और उस धुएँ के द्वारा हम वहाँ पे अग्नि का अनुमान करते हैं, इसलिए यहाँ पे साध्य संदिग्ध है और उसकी संदिग्धता को दूर करके उसको निश्चित रूप से जानना, उसको सिद्ध करना, यही यहाँ पे अनुमिति का उद्देश्य है। इसलिए जहाँ पर हमें साध्य को सिद्ध करना है वो संदिग्ध साध्य से, क्योंकि संदिग्धता है इसीलिए हमें वहाँ पे अनुमान करना है। तो संदिग्ध साध्य वाला पक्ष होता है, जैसे यहाँ पे कहा कि धूमवत हेतु कि जो पर्वत का धुएँ से युक्त होना, धूमवत्व हेतु पर्वता, कि पर्वतो वन्यमान धूमात जो कहा, तो यहाँ पे धूमवत्व के द्वारा हम संदिग्ध अग्नि का यहाँ पे अनुमान कर रहे हैं। फिर कहते हैं सपक्ष का लक्षण कहते हैं कि निश्चित साध्यवान सपक्षा, कि जहाँ पर साध्य का होना निश्चित है वो सपक्ष होता था, जहाँ पे हम व्याप्ति का ग्रहण कर रहे हैं। तो वहाँ पे हम दोनों को साथ देख रहे हैं, तो जहाँ पे हमें साथ दिखाई पड़ रहा है और हम उसके साहचर्य को हम ग्रहण कर रहे हैं वो सपक्ष हुआ। जैसे महानस, क्योंकि वहाँ पे जब हमने चूल्हा जलते देखा तो धुआँ उठा और आग जलाई, धुआँ उठा, तो अग्नि के द्वारा जो है वो धुएँ का उठना तो हमें पता है कि अग्नि प्रज्वलित हुई तो धुआँ उठेगा, तो उस धुएँ और अग्नि के साहचर्य को हम वहाँ से ग्रहण कर रहे हैं, उसी को हम व्याप्ति कहते हैं। तो जहाँ पर निश्चित है, निश्चित साध्य वाला कि अग्नि का होना जहाँ पे निश्चित है, हमने जहाँ से व्याप्ति को ग्रहण किया है वो सपक्ष है। फिर विपक्ष कहते हैं कि विपक्ष कहते हैं निश्चित साध्य अभाववान विपक्षा, किस निश्चित जहाँ पे साध्य के अभाव का होना निश्चित है वो विपक्ष है। यथा तत्रैव महाहृदा, जैसे हमने उसमें उदाहरण दिया कि जैसे सरोवर, तो वह साध्य के अभाव वाला होना निश्चित है, तो यहाँ पे साध्य के अभाव का होना जहाँ पे निश्चित हो, हो वो विपक्ष कहलाता है। जैसे पर्वतो वन्यमान धूमवत्वात्, इसमें धूमवत्व हेतु से महाहृद जो है विपक्ष है कि जहाँ पर अग्नि नहीं है वहाँ धुआँ भी नहीं है, तो सरोवर में अग्नि नहीं है इसलिए वहाँ पर धुआँ भी नहीं है, तो साध्य के अभाव का होना वाला होना यहाँ पे विपक्ष है, जिसे हमने कहा संदिग्ध साध्यवान, संदिग्ध साध्य वाला होना पक्ष और निश्चित साध्य अभाव वाला होना विपक्ष, और तीसरी चीज निश्चित साध्यवान, जहाँ पे साध्य का होना निश्चित है वो सपक्ष। इस प्रकार से ये हम हेतु को पढ़ते हैं कि हेतु क्या है, पक्ष में रहे, सपक्ष में रहे और विपक्ष में कभी नहीं रहे, उसी को सदहेतु कहते हैं। अब सदहेतु जिसे, जिसके द्वारा हम साध्य का अनुमान करते हैं। अब हेतु के जो हमने प्रकार तो पढ़ लिए कि वो तीन प्रकार के हो गए, अन्वय व्यतिरेकी, केवलान्वयी और केवल व्यतिरेकी। लेकिन बहुत से बार ऐसा लगता है कि जो हेतु दिया जाता है हमें लगता है हमने तर्क किया ये सही हेतु है, लेकिन वो वास्तव में हेतु नहीं होता है, वो हेतु की प्रतीति होती है हमें वहाँ पे कि ये हाँ सही बात है, लेकिन उसको हम क्या कहेंगे, हेतु का आभास होना अर्थात हेत्वाभास। तो वहाँ पे आभास होता है हेतु है, लेकिन वास्तव में हेतु नहीं है। इसको अब हम अपने अगले लेक्चर में समझेंगे।